हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स की यूटूब एजू किसनल चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे सेफ पोडोक्जिम एंटिबायोटिक मेडिसिन के बारे में और साथ ही जानेंगे कि ये मेडिकेशन का बेजिक यूज वगेरा क्या है और उसकी फार्मकलोजिकल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि ये मेडिकेशन के डोस वगेरा क्या होते है side effects क्या होते है, कौन से contraindications है और कौन से warning and precautions रखने पड़ते है कि जब भी आप safe products in antibiotic medication यूज करते है तो अगर आपके पास android phone है तो android आप डाउन्डूड करे आइफन यूजर एप स्टोर से डाउन्डूड कर सकते है लिंक आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले basic concept समझे safe products in antibiotic medication के बारे में तो safe products in जो है वो antibiotic है और essay class का medication है कि जिसको हम कहते है sephalosporin तो जो हमने antibiotic series के अंदर आपको cephalosporins के बारे में detail में समझाया था तो उसके अंदर जो third generation cephalosporin जो है उसमें ये medication है safe products in और ये antibiotic medication है और cephalosporin class का ये third generation antibiotic medicine हम कहेंगे और ये क्या करेगा fight back करता है bacteria के सामने और उनको kill करके अपनी pharmacological action देता है जिसके कारण ये बहुत सारे जो bacteria होते हैं उनके करण होने वाले infection को treat करने के लिए use किया जता है और यहाँ पर आप देखें तो उसके tablet doses form भी available है और साथ ही उसका oral suspension जो है वो market के अंदर available है as a dry syrup तो ये था basic introduction about the medication अब समझते हैं उसकी working and mechanism की किस तरह से ये safe products in जो है वो काम करता है तो safe products in जो हम देखें तो वो क्या करता है कि जो bacteria के peptido glycan के बनी हुई जो cell wall होती है उसका synthesis जो है वो inhibit करता है कि normally क्या होता है कि किसी भी bacteria होते है तो bacteria के आसपास उनकी cell wall होती है ये देखो यह आपे लिखा है कि कोई भी बेक्टिरिया है तो उसके आसपास सबसे पहले उसकी होती है cell wall फिर जो plasma membrane भी होता है उसके आसपास तो outer membranes की जो बात करें तो वहाँ पे cell wall और plasma membrane होते हैं तो plasma membrane तो हमें पता है कि यह lipid का बना हुआ होता है कि जो bilayer होता है lipid का बाट जो cell wall है वो बनी होती है यह peptidoglycan की कि यह gram positive bacteria आप देख रहे है और यह gram negative bacteria के दोनों की जो cell wall है वो यह peptidoglycan की बनी हुई होती है तो जब आप यह safe podoxym proxactyl antibiotic medication किसी person को देते है तो यह medicine आपकी body के अंदर जाने के बाद क्या करेगा जो भी bacteria है उसके यह जो peptidoglycan का synthesis हो रहा है bacteria का cell wall synthesis के लिए तो वो production को ही inhibit कर देगा तो समझो कि जब यह peptidoglycan ही नहीं बनेगा तो bacteria की cell wall जो है वो नहीं बन पाएगी तो क्या होगा कि completely यह peptidoglycan जो है उसका synthesis inhibit हो जाएगा peptidoglycan नहीं होगा तो यह cell wall का भी synthesis नहीं होगा और जब किसी भी bacteria के आउटर membrane में cell wall नहीं होती तो वो bacteria आगे जाके जो है वो kill हो जाते है मतलब कि उनकी death हो जाती है और यह जो हम देखे तो gram positive and negative दोनों bacteria के लिए effective है तो इस तरह से safe podoxym जो medication है cephalosporin antibiotic क्या करती है? कील करती है bacteria को which caused the infection in the body की जो infection के लिए जो responsible जो bacteria है उनको ही किल कर देगा जिसके करण जो infection की severity थी वो दिरे-दिरे कम हो जाती है और completely वो bacteria infection ये medication का जो पूरा course करने के बाद क्योर हो जाता है तो उसके doses form समझे तो safe podoxym के 200 mg के tablet भी available है market के अंदर फिर उसका oral suspension आप यहाँ पे देख सकते है कि एलो से आफ 100 करके उसका brand है फिर ये exon और 200 करके कि जो cadila pharmaceutical उसका manufacturing करती है फिर आप notice करना Rx लिखा हुआ है मतलब कि ये prescription based medication है फिर उसके 100 mg के भी tablet अविलेबल है यहाँ पे आप देख सकते है फिर safe podoxym projectile के potassium clayolinate के साथ भी उसके combination के अंदर रहता है कि safe podoxym रहता है 200 mg और जो potassium clayolinate की जो हम बात करते हैं वो रहता है 120 mg ये combination के अंदर फिर उसका oral suspension भी अविलेबल होता है कि जो छोटे बच्चों के लिए भी आप यूस कर सकते है कि जो pediatric यूस के लिए भी होता है और adult भी ये suspension यूस कर सकते कि अगर वो tablet खाने में और सफल है तो तिस तरह से ये आप देखे उसके अलग-अलग doses form फिर use with prescription only ऐसा क्योंकि आप देखो कि आप जानते है कि कुछ दवाईों के उपर सला सुचन के अनुसार ही यूस करने चाहिए तो आप safe photoxim के अंदर देखोगे तो समझे कि उसका ये pediatric suspension है तो उसके उपर भी आप लाल लकिर देख सकते है RX लिखा हुआ देख सकते है फिर ये वाला जो tablet देखो उसके उपर भी ये लाल लकिर है और ये वाला जो combination में उसके उपर भी लाल लकिर या पर दियो है लाल लकिर मतलब कि जो red line हम बात कहते है तो red line that means prescription based medication proper जो advice के according to ये आप उसको use कर सकते है अब जानते है उसके basic कि उसके कौन से अलग-अलग medical conditions के अंदर ये medication को prescribe किया जाती है तो सबसे पहले used to treat the subtle infections caused by the bacteria कि bacteria के कारण होने वाले बहुत सारे ऐसे infection जैसे कि gonorrhea कि जो एक sexually transmitted infection है sexually transmitted disease है कि जिसको हम STD भी कहते हैं sexual transmitted disease उसके इलाज में भी ये medication prescribe किया जाता है infection of the ear कि जब आपको ear infection होता है तो उसके इलाज के अंदर भी ये medication दी जाती है throat infection जब होता है कि आपके oral cavity गदर ये जो throat का portion की जो tonsils होते हैं वहाँ पे tonsillitis वगरे के conditions होई है throat infection है तो भी ये medication काफी असरदार सबीत होता है फिर respirated wreck infection और उसमें भी specially जो आपका upper respirated wreck होता है कि जो वहाँ पे nozzle cavity है pharynx, larynx का portion आता है तो जो throat तक का portion हम कहते है respirated wreck के अंदर भी तो उसके भी इलाज में ये medication use की जाती है जैसे कि bronchitis आपको हुआ है sinuses हुए है फिर urinary tract infection में भी ये medication असरदार साबीत होती है फिर कुछ skin infections के अंदर भी as a antibiotic ये medication जो है वो prescribe किया जाता है तो ये था उसका uses अब जानते हैं उसके tablet के dose वगेरा तो कुछ tablets 100 milligram के strength में भी होते हैं कुछ medications जो है वो 200 milligram के strength में available है तो आपको किस तरह से use करना है तो usually lower dose से कई बार उसके treatment जो है वो start होती है because जो कई बार higher dose से resistance डेवलप हो जाता है body के अंदर की medication लेने के बाद भी उसकी असर नहीं होती और वो खासकर ये antibiotics के अंदर जाता होता है तो resistance ना हो इसलिए आप lower dose से भी उसकी treatment साज कर सकते हैं कि 100 milligram two times a day ले सकते हैं 7 दिन तक कि एक समझे कि आप morning में लेते हैं tablet एक night में ले सकते हैं और समझे कि 100 milligram के tablets available नहीं है तो maximum dose जो होता है उसका 200 milligram वो भी आप यूस कर सकते हैं every 12 hours for 14 days कि 14 दिन तक maximum उसका आप जो है वो ले सकते हैं medications को फिर बात करें उसके suspension की तो suspension जो है हमें पता है कि pediatric use के लिए ज्यादा है छोटे बच्चों के लिए भी उसको आप use कर सकते हैं तो उसका जो dose इस तरह से बनता है कि जो समझे कि otitis media है मतलब कि ear infection है कि छोटे बच्चों में भी ear infection है या फिर adult के अंदर भी है तो उसका dose इस तरह से रहता है कि 5 mg पर kg तो समझ लोगी किसी person का weight जो है वो 10 kg जितना है तो उसके लिए जो dose रहेगा कि 5 into 10 मतलब कि 50 mg जितना उसका dose रहेगा उसी तरह से समझो किसी person का जो weight है वो है 30 kg कि किसे बच्चे के लिए आप use कर रहें 30 kg उसका weight है तो 1 kg वजन हो तो 5 mg दे सकते तो 30 के लिए कितना तो 30 into 5 हो जाएगा तो उसके लिए हो जाएगा dose 150 mg जितना और maximum जो है वो 200 mg आप कर सकेंगे उससे ज्यादा नहीं करने का चाहे समझे कि weight उसका 50 kg है तो 50 into 5 is 250 mg हो जाएगा बड़ 250 लेने की ज़रूरत नहीं है आपको maximum 200 mg जितना ही dose देना है ये 5 mg kg specially बच्चों के लिए है कि समझे कि किसी बच्चे का weight सिर्फ 5 kg का ही है तो 5 kg समझे कि उसका weight है तो आप उसको 25 mg जितना ही ये medication दे सकते है तिस तरह से ये dose उसके लिए calculate हो जाता है फिर समझे कि pharyngitis जैसा है tonsillitis हुआ है छोटे बच्चों के अंदर कि ये medication जो है 2 months से लेकर 12 years तक के जो children होते हैं उनको जो आप दे सकते हैं 2 महिने से काम age है तो उनके लिए ये medication नहीं है तो 2 महिने से लेकर 12 साल के जो children से उसके लिए आप जो इस तरह से dose calculate कर सकते हैं कि 5 mg पर kg और ज्यादा से ज्यादा 100 mg every 12 hours for 5 to 10 days for pharyngitis, tonsillitis उसी तरह से sinusitis जैसी condition है तो ऐसे condition में भी same dose रहेगा 5 mg पर kg और वो आप 10 दिन तक उसको ले सकते हैं So for other condition usually 5 mg पर kg ये खास रहेगा, fix ही रहेगा कि किसी भी condition में 5 mg पर kg तो common ही है वो आपको खास दियान रखना है but जो pharyngitis के अंदर 5 से 10 दिन तक ही enough रहेगा acute otitis मिला मलब की ear infection के अंदर जो आप 5 दिन में ही वो cure हो जाएगा और sinusitis है तो आपको 10 दिन दग ये खाने पड़ेगी और दूसरे जो minor infection है bacterial तो 5 दिन में ही जो वो infection cure हो जाएगा and don't use for children below the 2 month तो ये मैंने आपको समझा दिये कि 2 महिने से कम एज है बच्चे की तो उसको ना दे तिस तरह से आप pediatric use कर सकते है suspensions के फिर आगे बात करते हैं उसके side effects के तो इसके side effects के तो और पर आपको abdominal pain हो सकता है diarrhea हो सकते है, nausea हो सकते है constipation, loss of appetite gas, headache dizziness जैसा feel होना anxiety मतलब की जो है वो चिंता जो हम कहते है चिंता सबंदित विकार ये कई बार हो सकता है drossiness जैसा होना increased nighttime urination, runny nose sore throat overdose के अंदर के excessive use कर लिया तो sore throat हो सकते है cough and vaginal leaching और discharge हो सकते हैं कि अगर आप उसको काफी higher dose के अंदर इसको use कर देते हैं अब समझते हैं उसके contraindications कि कौन से medical conditions के अंदर इसको use ना करें तो समझे कि आपको hypersensitivity हो जाती है phalosporine class के किसी भी medication से तो जब आपको hypersensitivity जैसा हो जाता है तो इसको use करना जो है वो फाइदे मन नहीं है तो ये खास द्यान रखे कि hypersensitivity हो जाती है तो इसको तुरंत लेना बन कर देना है फिर hypersensitivity के अंदर भी जो हम anaphylactic sock कहेते हैं कि जैसे कि किसी person ने sapphic zim खाए थी और sapphic zim खाने से उसको जो है वो इस टाइब के कोई anaphylactic sock होए थे hypersensitivity थी तो हमें पता है कि sapphic zim के तरह sapphic zim भी sapphic zim है और ये भी third generation है तो अगर sapphic zim से ये problem होता था तो इससे भी होगा even penicillin लेने से भी ये hypersensitivity थी तो sapphic zim से 100% होने के chances है तो ऐसे condition के अंदर ये medication को नहीं यूज़ करने चाहिए जैसे कि safe production should be used with precautions और evoid in a patient with hypersensitivity to penicillin की hypersensitivity थी तो भी उसको यूज़ ना करे सैफ eczim या फिर उसके जैसे कोई भी cephalosporin की hypersensitivity तो भी उसको यूज़ नहीं करना because क्या हो के आसपास ऐसा सूज़न देखने को मिल सकता है कि जो swollen eyes के condition हम कहते है swollen lips या फिर tongue ऐसा हो सकता है fast heart rate हो सकते है abdominal pain vomiting होना start हो जाना इस तरह से hives develop हो जाते है races जैसा develop होता है whizzing हो जाता है difficulty in getting gear मतलब कि आपको breathing करने में difficulty होगी confusion, headache, loss of consciousness यह सब problems में create होते है कि जब आपको यह medication का allergy है तो खास उसको proper precautions के साथ है use किये जाते कि अगर आपको past के अंदर penicillin या फिर suffixism लेने से को यह से problems create होए थे warnings देखे तो do not take the तो अब अच्छे से समझे उसके warnings कि कौन से condition में use ना करे तो सबसे पहले कि आपको allergic condition से safe products से कि जैसे cephalosporin के किसे भी medication से आपको allergy हो जाती है hypersensitivity हो जाती है तो use ना करे फिर यह prescription based medication यह खास आपको दियान रखना है so it is an antibiotic medication so don't do the self medication self medication इसलिए नहीं करना चाहिए because समझे कि आपको अच्छानक से hypersensitivity हो गए तो उसको कैसे treat करना है वो आपको पता नहीं चलेगा तो जरूरी है कि आपके जो healthcare provider से उनकी proper एक बार advice लेने के बाद ही यह medication जो हो start करनी चाहिए and you can see the red line on its packaging कि red line दी हुई है वो आप देख सकते कि जो prescription based as well as antibiotics के लिए जो warnings होती है वो है दूसरे warning देखे तो do not take the safe products in projectile if you have a severe stomach pain कि अगर आपको already पेट दर धूरदा है काफी तो भी उसको लेना जो है वो अकलमन नहीं रहेगा diarrhea है और यह diarrhea ऐसे के काफी watery या फिर bloody diarrhea कि जो dysentery जैसे हम condition कहीं बार कहते हैं तो ऐसे condition में भी ये of skin and eyes होते हैं कि जिसको हिंदी में आप पीलिया कहते हैं तो भी आप उसको use ना करें पेल और yellow skin है dark color urine आ रहा है आपका confusion है weakness जैसे body में है तो ये medication ना खाए because इससे आपके condition और ज़्यदा खराब हो सकती है आपके body के अंदर scissors मतलब कि convulsions आते हैं allergic है, allergy है आपको ये medication की तो भी उसको use ना करें and hypersensitivity है तो ये सब अलग-अलग conditions में उसकी रहती है warning तो warning and contraindications देखने के बाद है ये medication को use करने चाहिए because ये medications ऐसा ही कि ये कोई normal medications ने कि जैसे कोई fever की medication होती है फिर cough and cold के लिए आपको normal medication खा लेते हैं, antihistamines ले लेते हैं ऐसा medication ही कि ना ही कोई vomiting की medication है चकर वगेरा की medication है, तो वो सब हम कई बार normal कह सकते हैं कि उनके उतने major side effect नहीं होते हैं but ये जो antibiotics होते हैं, उनकी जो hypersensivity और उसमें भी जो anaphyletics walk की जो हम बात करते हैं तो उससे खास आपको ध्यान रखना चाहिए तो ये था हमारा special lecture about the medicine thank you for watching join कर सकते हैं whatsapp group access कर सकते हैं study material को ये वाला whatsapp help line number है यह आपे आप देख सकते हैं access कर सकते हैं study material test series, video lecture pharma rocks के आप उपर तो android user android app download करें iphone user app store से link आपको description box के अंदर मेल जाएके so good luck and all the best